हेलो गाइस, नमस्कार। मैं भावेश गजपाल पुनः आपके साथ आपके अपने YouTube channel Lakshya with Bhavesh Gajpal में। आज हम चालू करने वाले हैं अध्याय दो धारा दो, ठीक है, जिसके अंतर्गत आज हम पढ़ने वाले हैं ग्राम सभा के बारे में। इसके पहले मैंने ऐतिहासिक विकास पढ़ाया है और ये तीसरा वीडियो है, ठीक है। वास्तव में ये आपका YouTube में पब्लिश होने वाला दूसरा वीडियो है, एक और वीडियो है जिसे मैंने अभी पब्लिश नहीं किया है। तो ग्राम सभा का उल्लेख जो है अनुच्छेद दो सौ तिरालीस ए यानी क में है। हिंदी में बोला जाए तो दो सौ तैंतालीस क या दो सौ तिरालीस ए इंग्लिश में बोला जाए तो, ठीक है। तो इसमें ग्राम सभा के गठन का प्रावधान है या पूरी ग्राम सभा का प्रावधान है, इसे आज हम पढ़ेंगे, ठीक है। वैसे तो पूरी पंचायती राज व्यवस्था का उल्लेख दो सौ तिरालीस ए अर्थात क से लेकर दो सौ तैंतालीस ओ अर्थात अणा तक है, लेकिन आज हम केवल इसका क वाला चैप्टर पढ़ेंगे जिसके अंतर्गत ग्राम सभा का प्रावधान है। जो क्वेश्चंस आए हैं वो मैं बताते जाऊंगा आगे कि कौन कौन से क्वेश्चन आ रखे हैं। पहला क्वेश्चन जो है, पंचायती राज व्यवस्था की बुनियादी इकाई क्या है, यह पूछा गया था। तो पंचायती राज व्यवस्था में सबसे पहले आता है ग्राम सभा। नीचे में सबसे बुनियादी इकाई में क्या लिखेंगे हम, ग्राम सभा को देखते हैं। उस ग्राम सभा के ऊपर आता है ग्राम पंचायत, फिर जनपद पंचायत, फिर उसके ऊपर जिला पंचायत। सबसे उच्च स्तर पर रहता है जनपद सॉरी जिला पंचायत, और सबसे बुनियादी इकाई है जो लोगों को जोड़ने का काम करती है वो है ग्राम सभा। पंचायती राज व्यवस्था की बुनियादी इकाई जब भी पूछेगा तो आप लगाएंगे ग्राम सभा। परिभाषा क्या देता है ये, प्रत्येक ग्राम की निर्वाचक नामावली, जिसे हम वोटिंग लिस्ट कहते हैं हिंदी में, इंग्लिश में सॉरी, है ना, निर्वाचक नामावली अर्थात वोटिंग लिस्ट में नामित हर व्यक्ति सामूहिक रूप से ग्राम सभा कहलाएगा। निर्वाचक नामावली मतलब वोटिंग लिस्ट में नामित हर व्यक्ति को सामूहिक रूप से हम क्या बोलेंगे, ग्राम सभा बोलेंगे समूह के रूप में। अगर एक गांव में बहुत सारे लोग हैं तो वो सामूहिक रूप से ग्राम सभा के सदस्य कहलाएंगे, ठीक है, और उनकी एक सभा ग्राम सभा कहलाएगी। तो और दूसरी परिभाषा क्या बोलता है, ग्राम पंचायत क्षेत्र के भीतर समाविष्ट किसी वन एवं राजस्व ग्राम से संबंधित निर्वाचक नामावलियों में पंजीकृत व्यक्तियों से मिलकर बनने वाला कोई निकाय ग्राम सभा है। कहने का तात्पर्य है किसी ग्राम, भाई बहुत सारे ग्रामों को मिलाकर भी एक ग्राम पंचायत बन सकता है। ऐसा नहीं एक गांव का एक ग्राम पंचायत, बहुत सारे गांवों को मिलाकर भी एक ग्राम पंचायत हो सकता है। अगर एक गांव में जितने लोग हैं जो कि वोटिंग करने के हकदार हैं, अर्थात वोटिंग लिस्ट में उनका नाम आया है, ठीक है, तो वो सम्मिलित रूप से ग्राम सभा कहलाएंगे। और वही बता रहा है कि वो कैसा किसी वन्य एवं राजस्व ग्राम, चाहे वो वन्य ग्राम हो चाहे वो राजस्व ग्राम हो, ये ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये दोनों जो बिंदु वन और राजस्व जो लिखा हुआ है ना वो आपके क्वेश्चन पेपर में आया है, ठीक है। इसके बाद मैं एम सी क्यू भी कराऊंगा इससे रिलेटेड, ग्राम सभा से रिलेटेड, ठीक है, इसके बाद वाले वीडियो में। तो वन एवं एक एक बिंदु इंपॉर्टेंट है, जो खासकर मैं इंपॉर्टेंट बता रहा हूं उस पर स्टार मार्क कर दे रहा हूं ताकि आपको समझ आए कि कहां कहां पर ज्यादा फोकस करके पढ़ना है। तो वन एवं राजस्व ग्राम से संबंधित निर्वाचक नामावलियों में अर्थात वोटिंग लिस्ट में पंजीकृत होने का मतलब रजिस्टर्ड होने का अधिकार जिस व्यक्ति का है वो उस ग्राम सभा का सदस्य होगा। छत्तीसगढ़ पंचायती राज अधिनियम की धारा छह और सात में सामान्य क्षेत्रों के लिए प्रावधान किया गया है पंचायतों का, जबकि अनुसूचित क्षेत्रों के लिए ग्राम सभा के गठन का प्रावधान धारा एक सौ उनतीस के क, ख और ग में वर्णित है, ठीक है, डिटेल में अभी पढ़ाऊंगा। ग्राम सभा के गठन का प्रावधान धारा छह और सात के अंतर्गत है और सामान्य क्षेत्रों के लिए, जबकि अनुसूचित क्षेत्र जो कि जनजाति क्षेत्र है जिनमें ग्राम सभा के गठन का प्रावधान एक सौ उनतीस क ख ग में वर्णित है। ये दोनों बिंदु आपको याद रखने हैं। अब आगे बढ़ते हैं। ग्राम पंचायतों के अधीन प्रत्येक ग्राम या आश्रित ग्राम में ग्राम सभा होगी। हर पंचायत, मान लो एक कोई पंचायत है, ये पंचायत ग्राम पंचायत वो है तीन गांवों से मिलकर बनी है, तो इसका प्रत्येक जो गांव है उसमें एक ग्राम सभा होगी। ग्राम सभा ग्राम सभा नंबर एक, ग्राम सभा नंबर दो और ग्राम सभा नंबर तीन, और तीनों संयुक्त रूप से एक ग्राम पंचायत कह कहला कहला सकते हैं या कहे जाएंगे, ठीक है। तो एक, दो और तीन, तो प्रत्येक गांव या आश्रित ग्राम जो किसी के अंतर्गत आश्रित गांव है, किसी एक बड़े गांव के अंतर्गत एक छोटा गांव रख लिया जाता है जिसे हम आश्रित गांव की श्रेणी में रखते हैं, तो वो आश्रित ग्राम भी ग्राम सभा कहलाएगा, ठीक है, मतलब उसके सदस्य ग्राम सभा कहलाएंगे, मान के चलिए। ग्राम पंचायत ग्राम सभा की कार्यकारी संस्था, इस बिंदु को याद रखना, इसका क्वेश्चन आ चुका है, ठीक है। तो ये भी क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है कि अगर बोलेगा ग्राम सभा की कार्यकारी संस्था क्या है, मतलब ग्राम सभा के सदस्य मिलकर काम करेंगे तो किसके लिए काम, ग्राम पंचायत के लिए काम करेंगे, ठीक है। तो ग्राम पंचायत जो है ग्राम सभा की कार्यकारी संस्था है, अर्थात ग्राम सभा के लिए कार्य कौन करेगा, एक ग्राम पंचायत मिलकर। मान लो तीनों ग्राम सभा है एक दो तीन नंबर की, तो तीनों के लिए संयुक्त रूप से काम करेगा ग्राम पंचायत। ये तीनों गांव को मिलाकर एक ग्राम पंचायत बना है, तो ग्राम पंचायत ग्राम सभा की कार्यकारी संस्था, वास्तव में कार्य ग्राम पंचायत के रूप में होगा, ग्राम सभा के रूप में नहीं होगा। ग्राम सभा बैठकें आयोजित करने और बहुत सारे छोटे मोटे निर्णय लेने का कार्य करेगी। अब देखते हैं धारा तीन। धारा तीन, धारा और अनुच्छेद दोनों को मिलाते हुए पढ़ाऊंगा। बेसिकली पहले धाराओं को देख लेते हैं। धारा तीन में कहा लिखा गया है, कहीं पर ग्राम सभा है या नहीं इसकी अधिसूचना राज्यपाल देगा। राज्यपाल ही अधिसूचित करेगा, अर्थात राजपत्र के द्वारा, गजट गजट के द्वारा पब्लिक में ए, लोगों तक पहुंचाएगा बातें कि यहाँ पर ग्राम सभा है, अर्थात ये गांव के लोग सदस्य मिलकर ग्राम सभा बना लिए हैं।
खंड और जिला पंचायतों की सीमा में परिवर्तन की अधिसूचना भी राज्यपाल जारी करता है। खंड और जिला पंचायत, इनकी अगर सीमा में कोई परिवर्तन हो रहा है तो इसकी अधिसूचना, ठीक है, किसके द्वारा जारी किया जाएगा? राज्यपाल के द्वारा ही जारी किया जाएगा। ग्राम सभा गांव के स्तर पर ऐसी शक्तियों का प्रयोग करेगा और कार्यों का संपादन करेगा जो राज्य विधानमंडल द्वारा विधि से सुचाई गई हो। राज्य के अंतर्गत ही तो ग्राम पंचायतें, जिला पंचायतें और जनपद पंचायतें आती हैं, तो ग्राम सभा भी ग्राम पंचायत के अंतर्गत आता है, है ना। तो राज्य विधानमंडल, विधानमंडल जैसे केंद्र में संसद होता है ना, वैसे राज्यों का विधानमंडल है, ठीक है। तो इसके दो भाग होते हैं, विधान परिषद और विधानसभा। दो सदन हैं, प्रथम सदन और द्वितीय सदन, विधान परिषद और विधानसभा। तो ये सभी मिलकर क्या बनाते हैं? कानून बनाते हैं। तो कानून जो बनाया जाएगा, जो विधि बनाया जाएगा, उसका पालन गांव के ए, ग्राम सभा करेगी। और उसी शक्तियों का जो कानून बनाकर दी गई है, जिनकी जो शक्तियां विधानमंडल के द्वारा अर्थात विधान परिषद और विधानसभा के द्वारा दी गई है, हर जगह विधान परिषद है नहीं होती, अधिकतर राज्यों में विधानसभा है, जबकि बहुत छह या सात राज्यों में लगभग विधान परिषद है, ठीक है। तो विधानसभा जो कि वास्तव में कानून बनाने का काम करेगी, उन्हीं विधि को ही मानने के लिए मानना पड़ेगा। किसके किसको मानना पड़ेगा भाई? ग्राम सभा को मानना पड़ेगा, उन्हीं विधियों को, उन्हीं कानून को, और उन्हीं कानून के दायरे में रहकर उनको काम करना पड़ेगा। तो उनके द्वारा दी गई शक्तियों का ही प्रयोग वो कर सकते हैं। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। सदस्यता कैसी है? सदस्यता के लिए धारा चार और धारा पांच का रुख करते हैं हम। धारा चार क्या बोलता है? गांव में नामित व्यक्ति ग्राम सभा का सदस्य होगा। जो गांव में नामित है, जो गांव का व्यक्ति है, ठीक है, वो ग्राम सभा का सदस्य होगा, जिसकी न्यूनतम आयु अट्ठारह वर्ष हो, वो मतदाता सूची में पंजीकृत करने के लिए हकदार होगा। जिसकी न्यूनतम आयु क्या है? अट्ठारह वर्ष है, वो मतदाता सूची में पंजीकृत करने के लिए हकदार होगा, अर्थात मतदाता सूची में वोटिंग लिस्ट में वो रजिस्टर कराने के लिए हकदार होगा, जिसकी न्यूनतम आयु अट्ठारह वर्ष है। तो गांव में नामित हर व्यक्ति ग्राम सभा का सदस्य होगा, लेकिन वह व्यक्ति जिनकी आयु अट्ठारह वर्ष है, न्यूनतम अट्ठारह वर्ष, वो गांव की मतदाता सूची में पंजीकृत करने के लिए हकदार होगा। प्रत्येक ग्राम के लिए एक मतदाता सूची होगी। प्रत्येक ग्राम के लिए क्या होगी? एक मतदाता सूची तैयार की जाएगी। धारा पांच क्या बोलता है? ग्राम में मतदाताओं का पंजीयन कैसे होगा? प्रत्येक गांव की एक मतदाता सूची होगी। कोई भी व्यक्ति जो उस ग्राम का मामूली तौर पर निवासी है, परिभाषित किया गया देखिए, प्रत्येक गांव की एक मतदाता सूची होगी। कोई भी व्यक्ति जो उस गांव का, ग्राम का मामूली तौर पर निवासी है, उस गांव की मतदाता सूची में रजिस्ट्रीकृत हो किए जाने के लिए हकदार होगा। दूसरा बिंदु क्या बोलता है? प्रत्येक ग्राम के ऐसे व्यक्तियों, प्रत्येक ग्राम के ऐसे प्रत्येक व्यक्ति जो उस ग्राम से संबंधित विधानसभा निर्वाचक नामावली में पंजीकृत किए जाने के लिए पात्रता रखता हो, ग्राम की निर्वाचक नामावली के लिए योग्य होगा। कहने का मतलब है जो उस विधानसभा के वोटिंग लिस्ट में विधानसभा के विधायकों के लिए जो वोट करता है, ठीक है, उसके लिए भी वोटिंग लिस्ट निकाला जाता है। उस वोटिंग लिस्ट में जिस व्यक्ति का नाम आया है तो वह पर्टिकुलर ग्राम पंचायत या ग्राम के निर्वाचक नामावली में भी पंजीकृत कराने के लिए हकदार होगा। मतलब विधानसभा के लिए वो हकदार है, मतलब वो गांव के लिए भी हकदार होगा, जाहिर सी बात है। उसकी आयु अट्ठारह वर्ष से ऊपर है तो विधानसभा क्षेत्र में, जिस विधानसभा क्षेत्र के अंतर्गत वो आता है उसके वोटिंग लिस्ट में उसका नाम है, तो जाहिर सी बात है उस गांव के वोटिंग लिस्ट में भी वो योग्य होगा नाम पंजीकृत कराने के लिए, रजिस्टर कराने के लिए। ठीक है, अब देखते हैं आगे। कोई व्यक्ति एक से अधिक ग्राम की मतदाता सूची में अपना नाम पंजीकृत कराने का हकदार नहीं होगा, क्योंकि एक व्यक्ति एक ही गांव का निवासी कहा जाता है या रह, होता है तो वह वहीं की जहां पर उसका स्थायी निवास है वहीं पर की वही उसी ग्राम की मतदाता सूची में वोटिंग लिस्ट में अपना नाम पंजीकृत कराने का हकदार होगा। एक से अधिक गांव में नहीं करा सकता, एक व्यक्ति को एक गांव के लिए गिना जाएगा। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। यदि कोई व्यक्ति विधानसभा की निर्वाचक नामावली में पंजीकृत किए जाने के लिए अपात्र है, मतलब वो उस विधानसभा क्षेत्र के वोटिंग लिस्ट में पंजीकृत होने के लिए अपात्र है, मतलब जाओ तो उसकी आयु अठारह वर्ष से कम या और किसी कोई और कारण से, तो वह ग्राम की भी मतदाता सूची में पंजीकृत किए जाने के लिए अपात्र या अयोग्य होगा। सिंपल सी बात है, विधानसभा के वोटिंग लिस्ट में नहीं आता तो उस गांव के भी वोटिंग लिस्ट में नहीं आएगा। अगर विधानसभा के निर्वाचक नामावली में उसका नाम है तो जाहिर सी बात है वो भी उस गांव की मतदाता सूची के लिए पंजीकृत कराने के लिए हकदार होगा। अब आगे बढ़ते हैं, धारा छह व धारा सात एवं धारा एक सौ उनतीस का ख ग, इसमें क्या दिया गया? कार्य, दायित्व एवं सम्मेलन के बारे में चर्चा की गई है। सामान्य क्षेत्रों के लिए धारा छह और सात, अनुसूचित क्षेत्रों में ग्राम सभा के गठन के लिए एक सौ उनतीस क ख और ग। अब हम बढ़ते हैं धारा छह की ओर। धारा छह सम्मेलन, डिटेल में पढ़ा रहा हूं, है ना, हर बिंदु को लेकर। तो देखते हैं मीटिंग ऑफ ग्राम सभा, ग्राम सभा का मीटिंग कैसे होगा। तो प्रत्येक तीन माह में एक बार होना है, तो चार या बारह बोलोगे, तीन माह में एक बार मतलब एक साल में चार बार होना चाहिए सर? नहीं, ऐसा नहीं है। तो प्रत्येक तीन माह में एक बार तो होना ही चाहिए, इसके अलावा एक साल में छह बार होना चाहिए। ठीक है, एक साल में छह बार कम से कम मीटिंग होनी चाहिए, प्रत्येक तीन माह में कम से कम एक बार तो होना ही चाहिए, और वो तीन माह में एक बार जो हो रहा है वो निम्न चार तिथि पे होना ही चाहिए, तेईस जनवरी, चौदह अप्रैल, बीस अगस्त और चार अक्टूबर, ये चारों तिथियों को होना चाहिए, इसलिए बोला गया तीन माह में एक बार। ठीक है, इसके अलावा दो बार और बीच में सभा ली जा सकती है, जिसमें जून में सुझाई गई तिथि को, मतलब अपने से तिथि तय करके जून माह में, और नवंबर माह में अपने से तय की गई तिथि को, इस प्रकार बारह महीने में क्या होना चाहिए, छह बार होना चाहिए, लेकिन चार तिथियों में होना ही चाहिए, इसलिए कहा गया तीन माह में एक बार होना ही चाहिए। वो जो वो जो चार तिथि शुरू के हैं, एक दो तीन और चार, उसमें ग्राम सभा का बैठक अर्थात सम्मेलन होना ही चाहिए। लिखा है यहाँ पर नोट पॉइंट में कि देखिए, उपरोक्त चार तिथियों में ग्राम सभा का सम्मेलन होना अनिवार्य है, किंतु प्रत्येक वर्ष में छह सम्मेलन आवश्यक हैं। ठीक है, चलिए अब आगे बढ़ते हैं। इसके अलावा क्या बताया गया भाई, ग्राम सभा की कुल सदस्य संख्या के एक तिहाई सदस्य द्वारा लिखित में मांग किए जाए तो तीस दिन के भीतर ग्राम सभा का सम्मेलन कराना आवश्यक है। मतलब एक तिहाई, सौ परसेंट में से मतलब तैंतीस परसेंट लोग लगभग अगर क्या कर रहे हैं, लिखित में मांग कर रहे हैं कि ग्राम सभा का सम्मेलन होना चाहिए, गांव में कुछ विशेष परिस्थितियां आ गई हैं, तो उस उस लिखित मांग के तीस दिन तीस दिन के भीतर ग्राम सभा का सम्मेलन कराना आवश्यक है। इसका मतलब एक साल में आठ नौ दस बार भी ग्राम सभा का सम्मेलन हो सकता है अगर लोक महत्व का मुद्दा हो तब। ठीक है, इसके अलावा कब हो सकता है, ग्राम सभा के ऊपर के लोग बोले, जैसे कि जनपद पंचायत बोले, जिला पंचायत या कलेक्टर द्वारा आदेश दिया जाए, तो इसके तीस दिन के भीतर ग्राम सभा का सम्मेलन करना आवश्यक है, क्योंकि उसके ऊपर वाले क्या है, ऊपर लेवल के जो पंचायतें हैं वो उसको आदेश दे रही है, जैसे जनपद पंचायत, जिला पंचायत या कलेक्टर द्वारा आदेश दिया जाए तो तीस दिन के भीतर ग्राम सभा का सम्मेलन करना आवश्यक होगा। ठीक है, चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब हम अब देखते हैं हम गणपूर्ति कोरम कैसे पूरी होगी। अब भाई सम्मेलन तो कर रहे हैं लेकिन गणपूर्ति भी तो जरूरी है, तभी तो सम्मेलन चलेगा आगे। तो गणपूर्ति या कोरम जिसे बोलते हैं, मतलब वह न्यूनतम संख्या जो सम्मेलन को चलाने के लिए आवश्यक है वो कोरम या गणपूर्ति कहलाती है। ठीक है, तो न्यूनतम जनसंख्या जिसकी उपस्थिति में पंचायत के कार्य शुरू किया जा सके उसे हम क्या कहेंगे, गणपूर्ति कहेंगे। ठीक है, कोरम या गणपूर्ति के नाम से जानते हैं। इसमें कितना होना चाहिए, कुल सदस्य संख्या का एक दशांश, ठीक है, एक बटा दस हिस्सा। मतलब यदि उस ग्राम सभा में सौ लोग हैं, उस ग्राम उस ग्राम में सौ लोग हैं, मतलब ग्राम सभा के सौ सदस्य हैं, तो उसमें से एक बटा दस सदस्य उस सम्मेलन में शामिल होने चाहिए, तभी उसकी कोरम या गणपूर्ति कही जाएगी। मतलब ये सदन ये सदन चल या ये सम्मेलन चलाया जा सकेगा, ऐसा माना जाएगा। ठीक है, तो एक बटा दस मतलब एक बटा दसवां हिस्सा। ठीक है, जिसमें उपस्थित संख्या का एक तिहाई महिलाएं होनी चाहिए। अब सौ का एक बटा दस तो होने ही चाहिए और इसके एक बटा दस के एक तिहाई महिलाएं होनी चाहिए। कितनी, एक तिहाई। तो एक तिहाई उस एक बटे दस हिस्से में मान लो उसमें से दस हिस्सा दस लोग शामिल हुए हैं, इन दस लोगों में से इस दस लोगों का एक बटा तीन हिस्सा, कितना हिस्सा? एक बटा तीन हिस्सा क्या होनी चाहिए? महिलाएं होनी चाहिए, ठीक है। एक तिहाई हिस्सा महिलाएं होनी ही चाहिए, तभी ये सम्मेलन आगे बढ़ पाएगा। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। ग्राम सभा में गणपूर्ति का उत्तरदायित्व। अब गणपूर्ति हो रही है कि नहीं हो रही है, इसको कौन देखेगा? कोई तो देखेगा ना भाई, तभी तो हम डिसाइड करेंगे कि सम्मेलन चलना चाहिए कि नहीं चलना चाहिए। अब देखते हैं, तो गणपूर्ति का उत्तरदायित्व किसके हाथ में है? संबंधित ग्राम के पंचायत के सरपंचों एवं पंचों के हाथ में, उप सरपंच नहीं है शामिल, ध्यान दे देंगे, ठीक है। तो सरपंच और पंच का ही दायित्व है कि उसकी गणपूर्ति हो, मतलब वो पर्टिकुलर क्या करवाएगा, मुनादी करवाएगा कि सभा बैठने वाली है, सम्मेलन होने वाला है, आप आइए और अपना सहयोग दें, ठीक है। तो सरपंच और पंचों का, वार्ड के पंचों का यह उत्तरदायित्व होगा कि वो ग्राम सभा की गणपूर्ति करे और सम्मेलन अच्छे से चले, ठीक है। याद रखेंगे, क्वेश्चन बार बार पूछा जा चुका है, इसे स्टार मार्क मैं कर देता हूं। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। नोट, नोट क्या बिंदु बोला है? अनुसूचित क्षेत्रों में ग्राम सभा के किसी बैठक के लिए ग्राम सभा की सदस्यों की संख्या के एक तिहाई सदस्य होना चाहिए, क्योंकि आपको पता है अनुसूचित क्षेत्रों में ज्यादा पढ़े लिखे लोग नहीं हैं, तो ज्यादा लोग सम्मेलन वगैरह में भाग नहीं लेते, इसलिए वहां पर सदस्य संख्या को कम कर दिया गया है। तो मान लो सौ लोग हैं उस अनुसूचित क्षेत्र में, तो उसके केवल एक तिहाई सदस्य भी उपस्थित हो जाए ना सम्मेलन के लिए, सभा के लिए, तो वहां पर ग्राम सभा का सम्मेलन चलाया जा सकेगा, ठीक है। और इस एक तिहाई में से एक तिहाई महिलाएं भी होनी चाहिए। मान लो तीन लोग शामिल है तो कम से कम एक परसेंट तो महिलाएं होनी चाहिए, ठीक है। तो इस प्रकार एक तिहाई सदस्य संख्या कम से कम होनी ही चाहिए, पुरुष और महिला दोनों मिलाकर उस एक तिहाई का एक तिहाई महिलाएं होनी चाहिए। मतलब अगर पूछेगा कि किसी भी सम्मेलन को चलाने के लिए कोरम महिलाओं की संख्या, कोरम में महिलाओं की संख्या कितनी होनी चाहिए, तो आप लगाएंगे चाहे वो सामान्य क्षेत्र हो चाहे वो अनुसूचित क्षेत्र हो, उसके लिए एक तिहाई महिलाएं होनी चाहिए। क्वेश्चन भी आ चुका है, ये क्वेश्चन एक तिहाई वाला, महिला सदस्य संख्या एक तिहाई वाला आ चुका है, ध्यान देंगे, ठीक है। चलिए अब गणपूर्ति न होने पर स्थगन कर दिया जाएगा, है ना, एडजर्न कर दिया जाएगा, तो वो किस कंडीशन में होगा, कैसे होगा, देखेंगे। तो गणपूर्ति न होने पर स्थगन, स्थगन कैसे होगा? यदि बैठक में कोरम की पूर्ति अर्थात गण की पूर्ति, गण मतलब लोग, पूर्ति मतलब पूरा होना, लोगों की संख्या पूरा होना नहीं हो पाता, मतलब लोग पूरे नहीं हो पाते, तो अध्यक्ष जो होगा, बेसिकली अध्यक्ष कौन होगा? सरपंच, है ना। तो अध्यक्ष द्वारा बैठक, सामान्य क्षेत्रों के लिए ना, तो अध्यक्ष द्वारा बैठक स्थगन की घोषणा की जाती है एवं आगामी बैठक के लिए तिथि का निर्धारण भी उसी समय कर दिया जाता है कि आज गणपूर्ति नहीं हो पाई है, आगामी बैठक इस इस दिन होगी। सूचित कौन करेगा? सचिव सूचित करेगा, ठीक है। अब देखते हैं, ऐसे स्थगन का किसी भी प्रकार की चर्चा को रजिस्टर में नोट सचिव द्वारा किया जाता है कि आज स्थगन हो गया है, फलाना फलाना तारीख को फिर से होगा। इसको नोट करने का काम कौन करेगा? पंजी में सचिव के द्वारा इसका काम किया करेगा। ये बिंदु इंपॉर्टेंट है, आ चुका है इसलिए अलग से लिखा हूं, ठीक है। हर बुक में हर हर बिंदु आपको नहीं मिलेगा, हो सकता है इनमें से ज्यादातर बिंदु आपको एक बुक में मिल जाए, लेकिन कुछ एक दो बिंदु है जो मैंने अपने से इसमें जोड़े हैं जो पुराने पेपरों में आए हुए हैं, ठीक है। तो चलिए देखेंगे आगे। स्थगन के बाद जो स्थगित हो गया मतलब एजेंट हो गया, मतलब अब भाई जाओ आज नहीं हो पाएगा क्योंकि पॉजिटिव चर्चा नहीं हो पाएगी क्योंकि सभी लोग शामिल नहीं है। तो स्थगन के बाद की बैठक या सम्मेलन में कोरम पूर्ति की आवश्यकता नहीं होती। अब आराम से बैठ के गप्पे मार सकते हैं, कोई जरूरत नहीं है अभी चर्चा का, क्या बोलना चाहिए, कोरम पूर्ति का। अगर पांच लोग भी उपस्थित है तो भी गप्पे मार सकते हैं, परंतु इस बैठक में नए विषय पर चर्चा नहीं होगी क्योंकि यहाँ पर कोरम पूर्ति नहीं हुआ है। अपना कुछ कुछ मुद्दों को, पुराने मुद्दों को या कोई कोई छोटा मोटा मुद्दों को चर्चा कर सकते हैं जिसके ऊपर पहले से विषय, जिस विषय पर पहले से चर्चा हो चुकी है। लेकिन कोई भी नए मुद्दे पर चर्चा तब तक नहीं होगी जब तक कि गणपूर्ति मतलब एक बटा दसवां हिस्सा पूरा नहीं हुआ है सामान्य क्षेत्रों के लिए और एक तिहाई हिस्सा पूरा नहीं हुआ है अनुसूचित क्षेत्रों के लिए, जिसमें से एक तिहाई महिलाएं भी होनी चाहिए, महिला संख्या भी जरूरी है। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके अलावा किन पांच मुद्दों पर, किन पांच विषयों पर चर्चा नहीं की जा सकती जब गणपूर्ति नहीं हुई है तब, तो निम्न पांच विषयों पर। पहला एकदम इंपॉर्टेंट है, आ चुका है, वार्षिक कार्य योजना पर चर्चा नहीं करेंगे। आप क्वेश्चन उठाकर देखिए, मैं क्वेश्चन भी शामिल करूंगा अगले वीडियो में, एक ही वीडियो में सब नहीं बना सकता तो क्वेश्चन भी बताऊंगा। देखिए पहले से मैं यहां पर लिखा हूं और इसको एक्सप्लेन कर रहा हूं, तो ये सबसे सरल तरीका है पढ़ाने का। क्यों? क्योंकि यहां पर अगर मैं एक एक को लिखते जाऊं और बताऊं तो वीडियो ना दो दो तीन तीन घंटे का लंबा बन जाएगा, और कोई भी व्यक्ति बीस मिनट पच्चीस मिनट ज्यादा ज्यादा आधा घंटा पैंतालीस मिनट के वीडियो को एक टक देख सकता है मोबाइल पे, इतना मैं समझता हूं, ठीक है। तो ज्यादा लंबा अगर वीडियो बनाऊंगा तो एक एक लिख के बनाऊंगा, और ऐसे में कोर्स तो एक वीडियो का कोर्स मैं पांच वीडियो में अगर कराऊंगा तो आप पांच वीडियो देखोगे, है ना भाई, आपका समय भी जाएगा। तो उससे अच्छा आप एक वीडियो में देखो ना, यहाँ पर ऑलरेडी लिखा हुआ है, मैं इसको एक्सप्लेन कर रहा हूँ सरल तरीके से। अब देखते हैं, पांच विषयों पर भी चर्चा नहीं हो सकती। किन विषयों पर अगर गणपूर्ति नहीं है तो चर्चा नहीं होगी? वार्षिक कार्य योजना कि पूरे वर्ष भर क्या कार्य करना है उस पर चर्चा नहीं होगी। हितग्राहियों का चयन, हितग्राही कौन कौन से हितग्राही होंगे, कहने का मतलब लाभार्थी जो है उसके उसके चयन के लिए उसका चयन नहीं हो पाएगा। और साथ ही वार्षिक बजट, एनुअल बजट पर चर्चा नहीं की जाएगी। वार्षिक लेखा एवं संपरीक्षा प्रतिवेदन, ऑडिट रिपोर्ट, ठीक है, ऑडिटिंग के लिए जो रिपोर्ट साल भर हमने क्या क्या खर्च किया, कितना आया कितना गया, ये जो संपरीक्षा है, इस ऑडिट है, इसका रिपोर्ट और वार्षिक लेखा है ना, इस पर चर्चा नहीं की जा सकती। प्रशासनिक रिपोर्ट, कोई भी प्रशासनिक रिपोर्ट अगर आई है प्रशासन की तरफ से तो उस पर भी चर्चा नहीं की जाएगी अगर गणपूर्ति नहीं हुई है तब। गणपूर्ति हुई है तब चर्चा कर सकते हैं, कोई भी विषय पर, कोई भी नया विषय भी ला सकते हैं, लेकिन अगर गणपूर्ति नहीं है तो चर्चा नहीं कर सकते, है ना। अब गणपूर्ति नहीं हुई है तो कार्रवाई तो होगी, जाहिर सी बात है। तो कार्रवाई किस पर होगी भाई, वो देख लेते हैं। तो गणपूर्ति ना होने पर कार्रवाई, ग्राम सभा की लगातार तीन बैठकों में कोरम पूर्ति ना होने पर किस प्रकार की कार्रवाई की जाएगी?
तो कोरम पूर्ति न होने पर संबंधित पंच एवं सरपंच, क्योंकि दायित्व तो इन्हीं का है, पंच और सरपंच का कोरम पूर्ति कराने का, तो गाज भी इन्हीं पर गिरेगी। तो पंच एवं सरपंच के खिलाफ पहले नोटिस जारी किया जाएगा कि भाई क्यों कोरम पूर्ति नहीं करा सके लगातार तीन बैठक में, कंडीशन अप्लाइड लगातार तीन बैठक है ना, तो लगातार इतने आप निकम्मे हैं कि भाई लगातार तीन बैठकों में भी न, कोरम पूर्ति नहीं करा पा रहे, लोगों को बुला नहीं पा रहे हैं, मतलब आपको कोई पसंद ही नहीं कर रहा है, आपके प्रति सभी का क्या है अविश्वास है, इसलिए आप नहीं कर पा रहे हैं भाई, आपकी कोई सुनना नहीं चाहता। ये सीधा सीधा सा इसका क्या निकलेगा, रिजल्ट निकलता है। इसलिए संबंधित पंच और सरपंच के खिलाफ नोटिस जारी किया जाएगा तथा दो आगामी ग्राम सभा में कोरम पूर्ति का अवसर दिया जाएगा। मतलब तीन प्लस दो कितने हो गए, पांच बार का अवसर मिल गया। अगर कोई आदमी पांच बार भी ग्राम सभा का बैठक नहीं कर पा करवा पा रहा है तो लालच है उसके साथ सरपंच बनने पर, ठीक है। तो दो आगामी ग्राम सभा में कोरम पूर्ति का उसको अवसर दिया जाएगा। फिर भी यदि कोरम पूर्ति नहीं होती है तो पद से हटाने की कार्रवाई की जाएगी। अब कार्रवाई के लिए भी है भाई, नो बट वाला है कुछ कुछ कारण। देखिए अब ऐसा ही नहीं कि भाई आप हो गया पांच बार तुम्हारा खत्म, तो पारी खत्म करके बोला हटा दे, ऐसा ऐसा नहीं हो सकता भाई, है ना। चलिए तो क्या होगा, ऐसा थोड़ी बोल देंगे भाई चल जा अब तोर पारी खत्म हो गई, ऐसा नहीं बोलेंगे ना। तो क्या बोलेंगे, लेकिन किसी भी अधिकारी द्वारा सरपंच के खिलाफ तब तक आदेश जारी नहीं किया जा सकता जब तक उसे सुनवाई का उचित अवसर ना दिया जाए। अब उसको कारण बताओ नोटिस जाएगा, उसको बोलेंगे कि क्या ऐसा विकट परिस्थिति आ गया है कि आप गणपूर्ति नहीं करा पाए, पांच बार भी आपको मौका दिया गया तो भी नहीं करा पाए, तो सुनवाई का अवसर अभी भी मिलता है भाई, सुनवाई का अवसर मिलता ही है। कारण बताओ नोटिस आएगा, नोटिस में लिखित रूप में देगा, है ना, विहित प्राधिकारी को, सक्षम अधिकारी को या विहित प्राधिकारी को देगा कि भाई फलाना फलाना कारण से मैं नहीं कर पाया। अगर विहित प्राधिकारी संतुष्ट है तो उसे छोड़ दिया जाएगा, अगर असंतुष्ट है तो उसे पद से हटाने की कार्रवाई की जाएगी, ठीक है। अब सुनवाई में क्या होगा, संबंधित पदाधिकारी की सुनवाई के लिए उचित अवसर दिया जाता है। संबंधित पदाधिकारी के द्वारा, जो पदाधिकारी विहित पदाधिकारी है वो उसको सुनवाई का उचित अवसर देगा, कारण बताने का उचित अवसर देगा, जहां वह अपना स्पष्टीकरण प्रस्तुत करता है। फिर भी यदि दोषी पाया जाए तो निष्कासन कर दिया जाएगा, मतलब उसे डिसमिस कर दिया जाएगा, जो कि सर्वमान्य होगा, सभी के द्वारा मान्य होगा कि उसे हटा दिया गया, अब वो सरपंच नहीं रहा या वो अब पंच नहीं रहा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब सम्मेलन के लिए गणपूर्ति तो देख लिया, गणपूर्ति हटाने की प्रक्रिया कैसे होगी, क्यों, कितनी, है ना, सब तो देख लिए। अब देखते हैं सम्मेलन के लिए तिथि, स्थान और समय का निर्धारण किस प्रकार किया जाएगा, कौन करेगा। तो ग्राम सभा में सम्मेलन की तारीख, स्थान और समय का निर्धारण करने का अधिकार सरपंच को होता है, जो कि अध्यक्ष के रूप में काम कर रहा है, ठीक है। तो किसको है भैया अधिकार? सरपंच को, संबंधित सरपंच को ही अधिकार दिया गया है, समझ गए। चलिए, अगर सरपंच उपस्थित नहीं है तो उस कंडीशन में उप सरपंच, है ना। तो पहला सरपंच को, अगर सरपंच अनुपस्थित है तो उप सरपंच, अगर उप सरपंच भी अनुपस्थित है तो दोनों के अनुपस्थिति में ग्राम पंचायत का सचिव क्या करेगा, तिथि का निर्धारण करेगा, स्थान और समय का निर्धारण करेगा। याद रखेंगे, सम्मेलन की सूचना सचिव ही देता है। एकदम इंपॉर्टेंट पॉइंट, जो नोट पॉइंट लिखा हूं वो एक्स्ट्रा पॉइंट्स है, एक्स्ट्रा बिंदु है, बाकी बुक्स में आपको नहीं दिखेगा। सम्मेलन की सूचना कौन देता है? संबंधित सचिव ही देता है। सूचना सूचित करेगा, चस्पा कर देगा, है ना, ग्राम पंचायत के मुख्यालय में चस्पा कर देगा सात दिन पूर्व, और विशेष परिस्थिति में तीन दिन पूर्व। तो वही लिखा है, यह सूचना निर्धारित तिथि से कि किस दिन ग्राम सभा होना उससे सात दिन पूर्व दी जाती है। कैसे करेंगे सूचना, कैसे देगा? घर घर जाके या तो मुनादी करवा देगा, ठीक है, कोतवार के थ्रू, या तो फिर आ, क्या करेगा वो ग्राम पंचायत के मुख्यालय में कागज चस्पा करवा देगा, ठीक है। या विशेष स्थिति में तीन दिन पहले भी सूचित करता है। तीन दिन अगर विशेष परिस्थिति में ग्राम सभा बुलाना है तो तीन दिन पहले सचिव उसे सूचित करेगा, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। ये प्रोटोकॉल है भाई, सरपंच के नीचे उप सरपंच, उप सरपंच के नीचे सचिव, इस प्रकार का प्रोटोकॉल फॉलो होगा। प्रोटोकॉल मतलब एक नियमों का समूह, इसे प्रोटोकॉल बोलेंगे। सरपंच, उप सरपंच, सचिव, ये पहले से लिखा हुआ है, इसी को प्रोटोकॉल अर्थात नियमों का समूह कहेंगे। चलिए आगे बढ़ेंगे। अब हम अब आगे बढ़ते हैं। ग्राम सभा का सम्मेलन बुलाना। सम्मेलन कौन बुलाएगा भाई? आपने तिथि निर्धारण वगैरह देख लिया। अब सम्मेलन बुलाने के लिए भी प्रोटोकॉल है, आहूत करना या सम्मेलन बुलाना। बैठक बुलाने का अधिकार तो सबसे पहले सरपंच को है, अगर सरपंच वहां पर उपस्थित है। सरपंच की अनुपस्थिति में उप सरपंच को है, और उप सरपंच की अनुपस्थिति में तीसरे नंबर पर आता सचिव, सचिव बैठक बुला सकता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सम्मेलन की अध्यक्षता कौन करेगा? जाहिर सी बात है जो अध्यक्ष होगा अर्थात सरपंच। सम्मेलन की अध्यक्षता सरपंच करता है। अगर सरपंच अनुपस्थित है तो उप सरपंच करेगा। अगर उप सरपंच अनुपस्थित है तो दोनों की अनुपस्थिति में ग्राम सभा के सदस्यों द्वारा अपने बीच से अध्यक्ष का चुनाव किया जाएगा। ये तीसरे नंबर, यहां पर सचिव नहीं है भाई, से ही अध्यक्ष का चुनाव करेंगे वो। इस प्रकार का प्रोटोकॉल अर्थात नियमों का समूह फॉलो होगा अध्यक्षता के लिए, सम्मेलन के लिए। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। नोट पॉइंट क्या लिखा हुआ है भाई? अनुसूचित जनजाति क्षेत्रों में ग्राम सभा के अध्यक्ष हमेशा ग्राम सभा के सदस्यों से ही चुने जाते हैं, ठीक है, चाहे वो कोई भी हो। सरपंच, ग्राम सभा मतलब अध्यक्ष, जो कि सरपंच होता है सामान्य क्षेत्रों में, जो अध्यक्ष है ना उसे अध्यक्ष ही बोला जाएगा। अध्यक्ष है ना वो ग्राम सभा के सदस्यों से चुने जाते हैं अनुसूचित क्षेत्रों में, जनजाति क्षेत्रों में, जो कि अनुसूचित जनजाति वर्ग से ही होगा, किंतु वह कोई पंचायत पदाधिकारी, सरपंच, उप सरपंच या पंच नहीं होगा, याद रखेंगे, ठीक है। तो अपने लोगों के बीच से ही ग्राम सभा का अध्यक्ष चुना जाता है, भले ही वहां पर सरपंच, उप सरपंच या पंच क्यों ना हो, लेकिन अपने आदमी को ही वहां पर अध्यक्ष रूप में नियुक्त करते हैं। सरपंच, उप सरपंच और पंच की वहां पर कोई वैल्यू नहीं रह जाएगी। कौन से क्षेत्रों में? अनुसूचित जनजाति क्षेत्रों में। <coughs> और वो किस वर्ग का होना चाहिए? अनुसूचित जनजाति वर्ग का होना चाहिए। हाँ, भले ऐसा हो सकता है कि अगर सरपंच आपका वर्ग का है या एस सी वर्ग का है, है ना, मतलब जनजाति से है, तो उसे अध्यक्ष के रूप में हम नियुक्त कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन अगर सरपंच, उप सरपंच या पंच में से कोई भी अनुसूचित जनजाति वर्ग से नहीं है तो उसे हम नियुक्त नहीं करेंगे अध्यक्ष के रूप में। वो अध्यक्ष अपने ग्राम सभा के बीच सदस्यों में से ही चुना जाएगा, क्योंकि ऐसा समझा जाएगा कि भाई वो उनकी भावनाओं को या उनके क्रियाकलापों को ज्यादा अच्छे से समझ पाएगा <coughs> जनजातियों की। चलो आगे बढ़ेंगे, इसलिए वो अपने बीच से ही लोगों को चुनते हैं। संयुक्त सम्मेलन के बारे में पढ़ते हैं अब हम आगे बढ़कर। संयुक्त सम्मेलन, संयुक्त सम्मेलन कौन बुलाता है भाई? सचिव या विहित प्राधिकारी के द्वारा। विहित प्राधिकारी कौन होगा? सेकंड क्लास ऑफिसर, लगभग द्वितीय श्रेणी के समकक्ष अधिकारी होना चाहिए, जो कि कलेक्टर द्वारा सुझाया, कलेक्ट्रेट से भेजा गया हो या जो भी हो, विहित प्राधिकारी हो, ठीक है। अब सचिव या विहित प्राधिकारी के द्वारा सम्मेलन बुलाया जाएगा। संयुक्त सम्मेलन किस कंडीशन में? ग्राम सभाओं के बीच विवाद की स्थिति निर्मित होने पर ग्राम पंचायत की समस्त ग्राम सभाओं का संयुक्त सम्मेलन बुलाया जाएगा। बताया था एक ग्राम पंचायत में तीन ग्राम और तीन ग्राम है तो तीन ग्रामों की अलग अलग ग्राम सभाएं होंगी। तो अगर तीनों गांवों के बीच विवाद की स्थिति है तो तीनों का ग्राम सभा का संयुक्त सम्मेलन विवाद को सुलझाने के लिए बुलाया जाएगा सचिव या विहित प्राधिकारी के द्वारा, जो कि लगभग सेकंड क्लास ऑफिसर के समकक्ष होगा, जिसमें लिया गया निर्णय प्रत्येक ग्राम सभा के द्वारा लिया गया निर्णय कहा जाएगा। मतलब ये तीनों, ये एक ग्राम पंचायत के तीन ग्राम सभा, तो ये तीनों ग्राम सभा के द्वारा लिया गया निर्णय ही कहलाएगा संयुक्त सम्मेलन में लिया गया निर्णय। अब देखते हैं वार्षिक सम्मेलन। एक वार्षिक सम्मेलन भी होता है सभी को मिलाकर। तो वार्षिक सम्मेलन ग्राम पंचायत के मुख्यालय पर ही आयोजित किया जाता है, जो वार्षिक सम्मेलन होता है ग्राम सभा का। ये एकदम इंपॉर्टेंट बिंदु ये आ चुका है, इसलिए हाईलाइट है। वित्तीय वर्ष समाप्त होने के कम से कम तीन वर्ष पूर्व आयोजित किया जाएगा, जिसमें निम्न मुद्दों पर चर्चा की जाएगी। वित्तीय वर्ष जो कि हम एक अप्रैल से मार्च तक मानते हैं, इकतीस मार्च तक, तो उसके खत्म होने के तीन महीने पहले, है ना, आयोजित किया जाएगा सम्मेलन, वार्षिक सम्मेलन, जिसमें लेखाओं का वार्षिक विवरण, एनुअल स्टेटमेंट ऑफ अकाउंट्स, क्या क्या लिखा है उसका वार्षिक विवरण दिया जाएगा। पूर्व वित्तीय वर्ष का प्रशासनिक रिपोर्ट कि पिछले साल हमने फलाना फलाना काम किया है ना, आगामी वित्तीय वर्ष के लिए प्रस्तावित विकास एवं अन्य कार्य, अगले साल हम ये फलाना फलाना प्रस्तावित ये ये कार्य करेंगे, ये ऐसा सा हमारे द्वारा निर्णय लिया जाएगा, ये सभी सब के बारे में चर्चा होगी। अंतिम संपरीक्षा चौथा बिंदु एवं उनके संबंध में दिए गए उत्तर। फाइनल ऑडिटिंग, ऑडिटिंग होगा भाई, हाँ जो जो खर्चा किया, जो जो काम किया उसका आ, जो पैसा वगैरह है, जो बजट वगैरह है वो सही रूप से दिया गया है, उसका सभी का बिल पर्ची है कि नहीं है, है ना। तो अंतिम संपरीक्षा और उसके संबंध में दिए गए उत्तर, है ना। तो an audit report of last year, कोई टिप भी दे दिया जाता है कि भाई फलाना फलाना चीज पूरा नहीं है, आप इसे पूरा कीजिए, तो वो सभी भी इसमें लिखित होगा, ठीक है। वार्षिक सम्मेलन में ग्राम पंचायत का वार्षिक बजट, एनुअल बजट ग्राम पंचायत का, अगले वित्तीय वर्ष के लिए वार्षिक योजना, अगले वित्तीय वर्ष क्या योजना होगी इसके बारे में भी चर्चा होगी। पंचायतों के कार्यों का विवरण, वर्क ऑफ पंचायत, ये भी आपके वार्षिक सम्मेलन में चर्चा की जाएगी, ठीक है। चलिए नोट बिंदु अब क्या लिखा है, चलिए अब हम देखते हैं नोट पॉइंट्स, कुछ नोट पॉइंट मैंने शामिल कर रखे हैं इसमें, इसको देखते हैं। अंतिम पॉइंट है ये। तो ग्राम सभा के प्रत्येक सदस्य को ग्राम सभा के समक्ष रखे जाने वाले अभिलेखों का ग्राम पंचायत के कार्यालय में कार्यालयीन समय के दौरान निरीक्षण करने का अधिकार होगा। ध्यान देने वाली बात क्या है कि आप यदि किसी गांव के नागरिक हैं और उस ग्राम सभा के सदस्य हैं, तो आप जो भी अभिलेख हैं, जो भी दस्तावेज हैं, उसे कार्यालयीन समय, मतलब जिस समय तक कार्यालय खुला रहता है ग्राम पंचायत का, उस समय आप जाकर उसे देख सकते हैं, निरीक्षण कर सकते हैं। यह आपको अधिकार होगा क्योंकि आप उस ग्राम के क्या हैं, नागरिक हैं और उस ग्राम सभा के सदस्य हैं। अब दूसरा बिंदु क्या बोलता है भाई, सामाजिक और अंकेक्षण का कार्य ग्राम सभा द्वारा किया जाता है। इसको बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये पूछा गया था। सोशल और ऑडिटिंग का काम कौन करता है? ग्राम सभा। फॉर एग्जाम्पल, एक छोटा सा एग्जाम्पल देता हूं, जैसे कि गांव में तालाब खुदाई हो रहा है मनरेगा के थ्रू और काम अच्छे से हो रहा है कि नहीं हो रहा है, इसके लिए एक व्यक्ति नियुक्त किया जाएगा जो गांव का ही नागरिक होगा, अर्थात उस ग्राम सभा का सदस्य होगा। इस प्रकार सामाजिक कार्य और अंकेक्षण, ऑडिटिंग का कार्य, ठीक है, ये सभी ग्राम सभा के द्वारा ही किया जाता है। मतलब कुछ दो चार लोग मिलकर निगरानी करेंगे उस काम के लिए कि पूरा पूरा वो काम अच्छे से हो पा रहा है कि नहीं हो पा रहा है, सरकारी योजनाएं ठीक से कार्यान्वित हो रही है कि नहीं हो रही है, इसके लिए ग्राम सभा ही उसको निगरानी करेगा, ठीक है। तीसरा बिंदु, वार्षिक आय व्यय ग्राम सभा के बैठकों में प्रस्तुत नहीं किया जाता कि एनुअली कितना खर्च हुआ, कितना गया, कितना आया, ये किससे क्या, किस मदों से कितना आया, ये सभी चर्चा बैठकों में नहीं होती। और ग्राम सभा की साधारण बैठक, जब ऑर्डिनरी बैठक होती है, उसी में ही ग्राम पंचायत का बजट पारित किया, बजट जरूर पारित किया जाएगा, ठीक है, लेकिन आय व्यय के बारे में चर्चा नहीं की जाएगी। तो ग्राम सभा की साधारण बैठक, जिसे हम ऑर्डिनरी मीटिंग बोलते हैं, इसी में ही ग्राम पंचायत का बजट पारित किया जाता है। इस बिंदु को याद रखना है। अब देखते हैं अगला बिंदु जो दिख रहा है आपको कार्यवृत्त पंजी के बारे में। तो कार्यवृत्त पंजी क्या है? ग्राम सभा के प्रत्येक बैठक की कार्यवृत्त कार्यवाहियों के अभिलेख तथा उसमें उपस्थित सदस्यों की संख्या कार्यवृत्त पुस्तक ग्राम पंचायत कार्यवृत्त पुस्तक में ग्राम पंचायत के सचिव के द्वारा इन नियमों से संलग्न प्रारूप दो में प्रविष्टि की जाएगी और उसी उसी बैठक में उसकी अध्यक्षता करने वाले व्यक्ति द्वारा उसकी पुष्टि की जाएगी। कहने का मतलब क्या है कि जितना भी कार्रवाई हुआ है ग्राम सभा की बैठक में उसको सचिव लिखेगा, जिसे हम कार्यवृत्त पंजी कहेंगे। पॉइंट टू पॉइंट लिखते जाएगा, क्या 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 निर्णय लिए गए, क्या क्या कार्य हुआ, कौन लिखेगा? सचिव लिखेगा, ठीक है। और उसकी पुष्टि कौन करेगा? अध्यक्षता करने वाला व्यक्ति। मान लो अध्यक्षता करने वाला व्यक्ति कौन है? सरपंच है। तो सचिव इसको लिख रहा है और सरपंच उसको एक बार चेक करेगा कि भाई सही लिख रहा है कि नहीं लिख रहा है, ऑडिटिंग कर देगा। तो इस प्रकार की कार्यवृत्त पंजी में कार्रवाई होगी और जो भी कार्रवाई होगी वो सचिव के द्वारा हिंदी भाषा में लिखी जाएगी कार्यवृत्त पंजी में, ठीक है। चलिए अब देखते हैं बहुमत द्वारा विनिश्चय क्या होता है, किसको पावर है। देखिए, ग्राम सभा की बैठक में लाए गए समस्त विषय उपस्थित सदस्यों के बहुमत से विनिश्चित किए जाएंगे और मतदान हाथ उठाकर किया जाएगा। मतलब अगर कोई टॉपिक आता है कि इसे पास करें, ये बनाना चाहिए, फलाना करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, ग्राम सभा की बैठक हो रही है तो है ना, ये अध्यक्षता करने वाला व्यक्ति सपोज सरपंच अध्यक्षता कर रहा है तो वो पूछेगा और सभी लोग कैसे हाथ उठाकर हैंड रेस करके क्या करेंगे, वो अपना वोटिंग देंगे, मतदान करेंगे कि भाई हम इससे सहमत हैं या नहीं गए। अगर आवाज ज्यादा अच्छा से आ रहा है कि पक्ष में तो वो पास हो जाएगा वहीं पर, है ना। तो मतों की समानता की स्थिति में अगर वोटिंग हाथ उठाकर हो रही है, है ना, अगर बराबर आ गए वोटिंग, मतों की संख्या बराबर हो गई, है ना, तो इस कंडीशन में क्या होगा, इस कंडीशन में जो अध्यक्षता करने वाला व्यक्ति वो दूसरा मत देगा या निर्णायक मत देगा, ठीक है। उसके पास पावर है कि अगर दस और दस बराबर हैंड उठ गए तो वो ग्यारहवां मत किसी एक पक्ष में दे सकता है, <coughs> ठीक है, किसी एक को जिताने के लिए। तो द्वितीय मत या निर्णायक मत देने का अधिकार अध्यक्ष को होगा, जो जो कि सरपंच, उपसरपंच या सचिव में से एक हो सकता है बैठकों में, प्रोटोकॉल फॉलो करते हुए। अब देखते हैं दूसरे बिंदु की ओर, है ना। तो यदि कोई विवाद उद्धत है, मतलब कोई विवाद उत्पन्न होता है, जैसे कि कोई व्यक्ति मतदान का हकदार है कि नहीं है, वोटिंग का हकदार है, वोटिंग करने का हकदार है कि नहीं है, इस इस ऐसे विवाद संबंधी जो निर्णय होते हैं ना, वो अंतिम रूप से अध्यक्षता करने वाले व्यक्ति द्वारा लिए जाते हैं। तो जो अध्यक्षता कर रहा है व्यक्ति वो उसका निर्णय ले लेगा और वही निर्णय उसका अंतिम और सर्वमान्य माना जाएगा, कोई वोटिंग की जरूरत यहाँ पर नहीं है। लेकिन परंतु किस विषयों पर वो निर्णय नहीं ले सकता अध्यक्षता करने वाला व्यक्ति बिना वोटिंग के? तो बिना वोटिंग के परंतु वार्षिक कार्य योजना पर वो बिना वोटिंग के निर्णय नहीं ले सकता, हितग्राहियों के चयन के लिए बिना वोटिंग के निर्णय नहीं ले सकता, वार्षिक बजट के लिए निर्णय नहीं ले सकता, लेखा संपरीक्षा के लिए प्रतिवेदन एवं वार्षिक लेखा तथा प्रशासनिक रिपोर्ट के बारे में गणपूर्ति होने पर ही संकल्प पारित किया जा सकता है। मतलब गणपूर्ति हुई है, कोरम हुआ है और बाकायदा वोटिंग होगा हाथ उठाकर उसके बारे में ही इसके लिए निर्णय लिए जाएंगे, अपने स्वयं से निर्णय नहीं लेगा, उसका जो विनिश्चय अंतिम सर्वमान्य नहीं माना जाएगा इस सभी कंडीशनों में। केवल किस कंडीशन में, जैसे कि कोई विवाद उत्पन्न होता है, जैसे मतदान का हकदार है कि नहीं है, इस प्रकार के छोटे मोटे विवाद हैं, उसके लिए वो अंतिम निर्णय दे सकता है, ठीक है, और वह सभी के लिए सर्वमान्य होगा। इस प्रकार आप ग्राम सभा के कुछ महत्वपूर्ण बिंदु यहाँ पर खत्म होते हैं। ज्यादा लंबा वीडियो नहीं करूंगा, अगले वीडियो में कुछ और पॉइंट्स ग्राम सभा के बचे हुए जो नए पॉइंट्स और साथ ही क्वेश्चंस भी मैं शामिल करने का कोशिश करूंगा। वीडियो धन्यवाद। यदि आप पेड क्लास ज्वाइन करना चाहते हैं जिसमें मैं और डिटेल में पढ़ाऊंगा और मतलब इसी बिंदुओं के आधार पर पढ़ाऊंगा, तो आप मात्र टू नाइनटी नाइन रुपीज पे करके पेड क्लास ज्वाइन कर सकते हैं, जिसके लिए मैंने नंबर दे रखे हैं। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए धन्यवाद।